बिस्मिल्लाइब नम्हानि रहीम, स्टार्ट करें एक सार्टर लेक्चर, चेप्टर पोर का आज का फ़ना लेक्चर है, इसमें डिसिपली हमने सारी हिस्ट्री पढ़नी है कि सेल वो किस सदा से डिस्कवर्ण के रहाता, तो हमोसे सांटिस्ट थे जो अपने अपने टाइम पे इसके काम करते रहे हैं, और सेल थेयोरी किस सरा से डिस्कवर्ण हुई, और सेल थेयोरी की स्टरा से डिस्कवर्ण हुई, और सेल थेयोरी की स्टरा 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 सेल थे यहां में जो सबसे पहले साइडिस्ट का नेम आता है आपको के लिमेंश है वो होसा है इस रोडर रुस्टू की अगर हम बात करते हैं इसमें सबसे पहले जो काम किया इसमें क्या काम किया था इसमें आइडिया लिया हुआ कि एनिमल्स हैं और नार्स हैं वो some how they are related कुछ ना कुछ हो आपस में relate करते हैं ठीक है अब अगर कुस राइंटी बात करें कि जब बिल्कुल हमें सेर के बार में नहीं पता था हमें सेर के जो स्रुक्चर जों का नहीं पता था तो यह बात बहुत अजीव थी एक आइडिया बहुत अजीव सा था कि प्लांट्स और अनिमल्स एक दुसरे से relate करते हैं यह किस तरह से को सकते हैं क्योंके दोनों की एगर हम देखें हुंकि अपैरस रिकुल different हैं काफी सारे इसे अइसे characters और नहीं में different हैं आपस में मिलते हैं उसने नहीं है वापस में मिलते नहीं हैं अगर हम रिस्तु की बात भाते हैं भी इसका फ्यार है कि प्रांट्स और अपस में रिलेट करते हैं तो यह उन्यों कि मैड़ बस कुरस्स होते हैं कि क्या इनके सेल के अंदर या इनकी बोडी के अंदर कुछ इस स्ट्रॉक्चर्चर्स मोजूद हैं जो के एक जैसे हैं ब्लांस में और एलिबल के राइड़ दाफसमें तो यह मारे बास हमें को सेनराइज हो रहा है अब पर आगे आगे इसके पर मजीद लोग काम करते हैं यहां पर बात कर रहे हैं कि सबसे पहले 17th century में एक बहुत बड़ा आप यह कह सकते हैं काम हुआ था यहां पर हुआ किया था यह किस ने डिसकवर हो था ठीक है यह किस ने डिसकवर किया यहां के साइटिस का ने मैंशन है साइटिस है रॉबर्ट हूप 1665 में उसने सेल को डिसकवर दिया अब उसने कैस यहांने जो बड गते हैं गहीं समय कोअधनिकर के एक झाल्ट है कार सी लीवस की शुता सा सिभ लाप्त्र 해도 को की अदर ने उसको देखा जब श्रूर्ड के इंदर तर तो फॉरमेजन के की बहुता है इसको बहते हैं जिण प्रॉक्वित निक्स तर pineapple स्थे को होती है i mean ऐसको देखा हो इसके देर छोड़े च्छोड़े box लेहा है यहां उनको compartments का सकते हैं आगे पूम्ने करुबर्स तक क्या जब रोवर्ट को नियाH एक उसने एक ऐनी को म्रेक स्ट्क्चर देखर या उने छोड़े छोड़े कमपार्पर्पर्पर से एक उसने एक नेल देखर, इसी से पिटन सैंड अराइज़ियों आपके 2400 के सेवेटमे सेज़ेरी में, सम्ट 강प काकीशल में 1565 में साइटिस दा आपके साथ में रोवर्ण। इसने सबसे पहले सैल को डिसकवर किया। इसने सबसे पहले इसके बान को पहले साथ ने घ्निस ने इसके आपके साथ अनुछी में तूर आखीजक दगए। पानी के अंदर पॉर्ड में इसने देखा था, वो लिविंग और्गनिजम इसने उसको स्टडी किया था, तो उस लिविंग और्गनिजम ना इसने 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 इ उसमें माँ किया उसमें यह कहा कि किसी भी अगर बात करते हैं कि यह पुर्णिजम की उसके अंदर नो बाड़ी तर्फाइब नहीं हो सकती अगर यह सब्सक्राइब नहीं बना तो उसके लाइफ एक्सिस्ट करने के लिए या लिविंग और इसम के अंदर यह सब्सक्राइब नहीं बने होगे तब तक हम नहीं कहा सकते हैं यह इंक अगर रहे हैं उसके बाद नहीं सुर्वारी वासमा पे एक बड़ा आफ था यह कैसे अंदर इंवेंशन थी और क्या थी यह हर दी आने को साइटे से असना लेगा है रॉबर ब्राउन रॉबर ब्राउन ने क्या का थिया उसने निंग्लस को डिस्ता बता दी अब निंग्लस आप सबको पता है निंग्लस किया है सेल के सेंटर में बैसिकली यह तरह का structure है जो के सेल की सारी अक्टिविटीस को किर्डूर करते है विए 38 यहां पे 29 यहां पे disco बताई ते गा आथ उसने सस्टरीन निए उसने स्टेपमर्ट दी चुर्फूरी था नियुँप कुन्गि बारे छिया। जिजन्हें की क्सफिर्धवी निमा निसने स्टीटमेंट दी पर उसने सेड्मेंट दी स게ड्रेड में जर्फ्रेmmu तो यह बेसिलिली दो Milka Scientist से जिनों ने Self Theory की बुन्याद रखी थी तो यहां गोसिंग प्लार्टिशन को उसने अब्सर्ब किया उसने स्टडी किया उसने पर स्टेक्टन दी थी Self Theory कि उस स्टेक्टन क्या थी Our Plants are Aggregates of individual cells which are fully independent कि जितने भी Plants हैं वो Aggregate है अब कहा सकते हैं ये तरह से घ्रा से सामप करना जमा करना थीच ये कठा होना एंडरीगेरस सेभंड यानि इस ज्यादा सरह मिलके एक पूरा प्रॉड़ा बाडी बनाते हैं विच आरगो बोली इन्डिमेनर्ट और इस तरह के सारे सेभंड करते हैं विश्च ने इसने सबसे पहले काम पूद कर दी थी, उसके बाद नेस्ट नो मेरे पास आ जा जा गए थिन 30 आई में एक सार के बाद यहां पे जारत स्ट्राइस का नागा जिंडर शौान, इसने एनिमर्स को स्ट्टी किया था और इसने भी जो सैल्थ थी गाया रखी थी, न मों आप स AuburnusSeblar' की सैल्थ एगायानी जितने भी सैल्थ ने सैल्थ यह प्री एकसिंटंस直接 스र्ट्व मर्हान की सैल्थ यानी जितने भी सैल् यह स्ट्रं नेस बाल रहे वो कैसे बदा है, यह क्यूं हवाब यह तो नहीं हागया, पैसे तो नहीं हाता एक जो निया सल बंगा है वो पहले से मुझूद सल की डिवियन से बंगा है, पहले से मुझूद सल डिवाइब करेगा, फिर उससे एक निया सल अराइज होगा, तो यह इसकी स्टेटमेंट थी यह बड़ी इंपोर्टेंट है इस लिहां से, नेस्ट लाइस को बरे पास से अरिम की बेसिज टेवियन हों पर साफियरी दी यहां पर में जो आज का टॉबिक था, कि किस तरह से साफियरी बंदी है या इसकी हिस्टरी क्या है, तो हफिद शीटन और शवान हैं इन दों का यहां बेचल कोड़ीशन है यहों इसको पर ज्यादा गावग लिया, तो सा टेंशार पर नि कहा हमारे पास यहां बेसिक पॉइंट शाथी है, सबसे पहला जो पॉइंट है इसमें, all organisms are composed of cell, जितने भी living organisms हैं वो cell पे गलस्ट करते हैं, वो इस cell से बिलकेबने हैं, यानि cell हमारा invasive structural or functional unit है, हमारी जो बुनियाल है वो एक सेल है, सब एक सेल से जिरुके बदे है, ठीक है, नेट सो इसमें दूसरा प्रया था, Cells are a smallest living thing, सेल एक सबसे चोटी living thing है, और उनके पी राफस में combine होने से, organized होने से, एक complete individual living organism, एक चांदार बन चल रहा है, नजए टीसरा point नेकर इसे, इसंट पने तो cells arise by a division of the existing cells, यह वो ही गाल जो भी उनके अट चांदार और मुच्छो ने जो माम किया था, कि जो इससेल्स है, वो पहले से मुझूद cells से arise होते हैं, और भी इस सरा से एक multicellular जांदार, या अगर भूरिशन दो जान दार की बात करना है, जिसना से Living Organisms इन से राइसर होते हैं. तो यह हमारे पास इस Cell Theory वो उसकी सारी History. वेसिलिए Cell Theory है जिसकी बेस्टियां किसी भी Living Organisms पो Define करते हैं. यह हम जाता हैं कि यह हम जाता हैं, जिसकी बेस्टियां करने यह Living Organisms इन से राइसर हैं.